आखिरी रेस साबित हो सकती है।
दौड़ूंगा भी वैसे ही।
जिनमें दम था बढ़ने का, जिनमें दम था बढ़ने का वो दूर निकल गए, और जिनमें दंभ था बढ़ने का वो वहीं फिसल गए। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका motivational यूट्यूब चैनल। आज की हमारी पोएम का जो शीर्षक है वो है अहंकार, दंभ, अभिमान। इस कविता के जरिए बताया गया है कि इंसान चाहे कितना भी महान हो, कितना भी अमीर हो, अगर उसमें अहंकार की भावना आ जाए तो उसका पतन शुरू हो जाता है। बड़े बड़े राजा, महाराजा, ज्ञानी, विद्वान इस अहंकार के कारण मिट्टी में मिल गए। हमारे इतिहास में बहुत सारे एग्जाम्पल, बहुत सारे उदाहरण हैं। जैसे रावण का उदाहरण ले लीजिए। कहते हैं कि वो इस पृथ्वी लोक का सबसे विद्वान व्यक्ति था, बहुत सारी सिद्धियां प्राप्त थी, पर एक अहंकार के कारण उसका सर्वनाश हो गया, उसका विनाश हो गया। तो हमें हमेशा अपने आप को डाउन टू अर्थ लेकर चलना है, क्योंकि वक्त की बाजी ऐसी बाजी होती है कि कभी भी पलट सकती है। ये वक्त है आपको आसमान से नीचे गिरा सकता है। तो आइए इस कविता के जरिए जानने की कोशिश करते हैं कि अहंकार करने से क्या नुकसान होता है। जिसमें दम था बढ़ने का वो दूर निकल गए, जिसमें दम था बढ़ने का वो दूर निकल गए, और जिसमें दंभ था बढ़ने का वो वहीं फिसल गए। जो शांत रहे बस बहते रहे, जो शांत रहे बस बहते रहे, सागर से मिले और निखर गए। जो उछलते रहे मचलते रहे वो टूट गए और बिखर गए। जो शांत रहे बस बहते रहे, सागर में मिले और निखर गए। जो उछलते रहे जो मचलते रहे वो टूट गए और बिखर गए। अभिमान तो ऐसी दीमक है, अभिमान तो ऐसी दीमक है जिस पर लगती है खा जाती है। अभिमान तो ऐसी दीमक है जिस पर लगती है खा जाती है, अंदर अंदर कैंसर की तरह सर्वनाश ये कर जाती है। अभिमान हुआ जब रावण को, अभिमान हुआ जब रावण को सोने की लंका खाक हुई। अभिमान हुआ दुर्योधन को हस्तिनापुर भी राख हुई। अभिमान हुआ जब रावण को सोने की लंका खाक हुई। अभिमान हुआ जब दुर्योधन को हस्तिनापुर भी राख हुई। इस अभिमान के चक्कर में, इस अभिमान के चक्कर में विशाल महल भी खंडर हुए। स्वर्णिम इतिहास के अंत हुए, बड़े युद्ध बवंडर हुए। शक्ति होकर भी शांत रहे, शक्ति होकर भी शांत रहे वो श्री राम भगवान हुए। शक्ति पाकर जब दंभ किया वो सम्राट कंस शैतान हुए। शक्ति होकर भी शांत रहे वो श्री राम भगवान हुए। शक्ति पाकर जब दंभ किया वो सम्राट कंस शैतान हुए। इस दंभ के कारण अच्छों अच्छों के, इस दंभ के कारण अच्छों अच्छों के हालात ही बिल्कुल बदल गए। जिनमें दम था बढ़ने का वो वहीं फिसल गए, और जिनमें दम था बढ़ने का वो दूर निकल गए, वो दूर निकल गए। तो दोस्तों, जैसा आपने इस पोएम के जरिए सुना और देखा कि इस अहंकार के कारण बड़े-बड़े राजा महाराजा, बड़े-बड़े विद्वान खाक में मिल गए। जो शांत रहे जैसे श्री राम जी, वो भगवान कहलाए। तो हमें किसी भी परिस्थिति में घमंड नहीं करना चाहिए, हमें अपने आप को सर्वश्रेष्ठ नहीं मानना चाहिए, क्योंकि सर्वश्रेष्ठ तो परमपिता परमात्मा है जिन्होंने ये संसार बनाया है, ये प्रकृति है जो हमें पाल रही है, हमारे माता पिता है जिन्होंने हमें पैदा किया है, उनसे बड़े हम कभी नहीं बन सकते। तो आशा करूंगा आपको ये पोएम पसंद आई होगी। अगर आपको ये पोएम पसंद है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, इस पर अच्छे अच्छे कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें, खुद से प्यार करें, बड़ों का सम्मान करें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, ट्रैफिक रूल्स का पालन करें और हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by.